pixelexperience के Android 13 रोम आ चुका है हमारे Poco x2 device के लिए और ये एक अनऑफिशियल रोम है और होपफुली कुछ दिन में इसका ऑफिशियल वर्जन भी आ जाएगा। और इस वाले जो रोम है इसमें आपको क्या कुछ मिलेगा Android 13 रोम में, परफॉर्मेंस कैसे है और आप किस तरह से अपने Poco x2 device में इसको फ्लैश कर सकते हो, तो सब कुछ मैं इस वीडियो में कवर करूंगा। वीडियो शुरू करने से पहले गाइस आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे नया हो और Poco x2 device में ऐसे ही custom ROM के वीडियो देखना चाहते हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और गाइस और एक बात, जब कोई custom ROM की अपडेट आती है मैं क्विकली उसको मतलब फ्लैश करके इसका जो फीचर्स वगैरह है वो मैं अपने जो टेलीग्राम ग्रुप है उसमें शेयर कर देता हूँ। उसके फीचर्स वगैरह शेयर करने के बाद दो या एक दिन के बाद टेस्ट वगैरह मतलब टेस्टिंग वगैरह करके वीडियो भी अपलोड कर देता हूँ। तो आप अगर फीचर्स वगैरह क्विकली देखना चाहते हो तो टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन हो सकते हो। गाइस एंड्रॉयड वर्जन की बात करें तो आपको इधर Android 13 मिल जाएगा। इधर से अगर आप Android इधर 13 कर दोगे तो आपको इसका जो कुछ इमोजीज वगैरह है वो आपको देखने को मिल जाएगा। जो टच एंड होल्ड करके रखोगे तो कुछ इमोजीज वगैरह आपको मिल जाएगा। बैक में आपको जो इसका एंड्रॉयड सिक्योरिटी अपडेट है वो आपको लेटेस्ट 5 मंथ का मिल जाएगा और बेसमेंट वर्जन भी मिल जाएगा। और जो कर्नल वर्जन है वो आपको रेड क्लिप की ओर से मिल जाएगा और वो भी लेटेस्ट है। और बिल्ड नंबर की बात करें तो आपको ये जो pixelexperience है वो 13 का जो बीटा बोल सकते हैं कि बीटा अपडेट है, अनऑफिशियल की ओर से बीटा अपडेट है। बैक में आपको इसका जो सिस्टम में जाओगी तो आपको कुछ फीचर्स मिल जाएगा जो लैंग्वेज एंड इनपुट में यहाँ पर आप देख सकते हो लैंग्वेज, ऐप लैंग्वेज, तो कुछ लिमिटेड एप्लीकेशन में आप इसका जो लैंग्वेज है वो आप ऐड कर सकते हो अपने हिसाब से। तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा गाइस। इसमें आपको कस्टमाइजेशन तो नहीं मिलेगा, बहुत से यूजर जानते हुए pixelexperience है जिसमें आपको कस्टमाइजेशन के मतलब ज़्यादा नहीं मिलेगा, तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ऐप्स में जाओगे तो आपको ये आउटलुक के साथ ही मिल जाएगा और बैक में आओगे इधर जो इसका नोटिफिकेशन है वो भी आपको मिल जाएगा, जिसमें आप कुछ मतलब छोटा मोटा जो सेटिंग्स वगैरह है वो आप कर सकते हो। बैटरी में जाओगी आपको battery usage, battery saver, adaptive performance और जो इसका turn on light and charging है मिल जाएगा। और जो बैटरी परसेंटेज है वो आप ऑन ऑफ कर सकते हो इधर से। बैक में आपको इधर मिल जाएगा जो स्टोरेज वो इस तरह से मिल जाएगा। और इसका जो साउंड एंड वाइब्रेशन में जाओगी तो आपको इसमें जो मी साउंड इनहांसर है वो आपको मिसिंग मिल जाएगा, जो आपको नहीं मिलेगा इसमें। और बैक में आगे आपको मिल जाएगा डिस्प्ले, जिसमें आपको जो मैक्सिमम रिफ्रेश रेट और जो मिनिमम रिफ्रेश रेट है वो आपको मिल जाएगा। और कलर भी आपको मिल जाएगा जो बूस्टेड नेचुरल आप कर सकते हो।
और कुछ छोटा मोटा आपको इसमें सेटिंग्स वगैरह मिल जाएगा। जो डिस्प्ले में जाओगी तो आपको फॉन्ट साइज मिल जाएगा और जो डिस्प्ले साइज मिल जाएगा और जो बोल्ड टेक्स्ट हो मेरे में देख सकते हो, इसको ऑफ कर दोगे तो ये थोड़ा अलग लगेगा, जो बोल्ड कर दोगे तो थोड़ा बोल्ड हो जाएगा। तो ये मुझे अच्छा लगा, तो आप चाहो तो इसको यूज़ कर सकते हो। और इसमें आपको कस्टमाइजेशन इधर आपको देखने को नहीं मिलेगा। और बात करें कुछ छोटे मोटे चेंजेस की, तो आप अगर कोई म्यूजिक वगैरह ओपन करोगे, देख सकते हो आप अगर कोई म्यूजिक वगैरह ओपन करोगे उसके बाद इसका जो बोल सकते हो क्यूज पैनल का जो म्यूजिक वगैरह इसमें आपको थोड़ा चेंज मिल जाएगा, जो देख सकते हो कुछ इस तरह से आपको मिल जाएगा। यहाँ से आप वॉल्यूम वगैरह को ज़्यादा और कम कर सकते हो, तो ये आपको कुछ नया चेंजेस मिल जाएगा। और कोई ऐप वगैरह एक्टिव रहेगा तो इधर आपको शो हो जाएगा, तो देख सकते हो वन ऐप इस एक्टिव, इधर से आप इसको स्टॉप कर सकते हो जो डी डीएक्टिवेट हो जाएगा। और इसका जो सेटिंग का इंटरफेस मतलब सेटिंग में इधर से आप जा सकते हो, जो नीचे आपको मिल जाएगा। और इसका जो पावर मेनू का बटन है वो आपको यहाँ से मिल जाएगा नीचे से, तो ये आपको चेंजिंग मिल जाएगा। होम स्क्रीन के सेटिंग के बात करें तो आपको कुछ Android 13 का विजेट वगैरह आपको मिल जाएगा, जो आप आसानी से ऐड कर सकते हो। और सेटिंग के बात करें तो पिक्सल लॉन्चर है, जिसमें आपको कुछ ज़्यादा आपको सेटिंग्स वगैरह नहीं मिलेगा। वॉलपेपर एंड स्टाइल्स में जाएगी तो एक वॉलपेपर के हिसाब से आप बहुत सारे जो इसका कलर वगैरह है उसको आप पिकअप कर सकते हो, जो देख सकते हो बहुत सारे वॉलपेपर के मतलब एक ही वॉलपेपर के बहुत सारे कलर वगैरह आप ऐड कर सकते हो इधर से, जो आपको पसंद आएगा। तो यही था गाइस इसका फीचर्स वगैरह कस्टमाइजेशन, जो कस्टमाइजेशन आपको ज़्यादा तो नहीं मिलेगा। अब गाइस बात करते हैं इसका परफॉर्मेंस के ऊपर। तो परफॉर्मेंस को ऊपर बात करने से पहले गाइस आप लोगों को एक चीज़ ध्यान रखना पड़ेगा। आप जब रोम को फ्लैश करोगे, फ्लैश करने के बाद अगर कोई एप्लीकेशन को आप ओपन करोगे तो उसका ऐप ओपनिंग और जो क्लोजिंग जो इसमें एनिमेशन है उसमें आपको थोड़ा फ्रेश देखने को मिल जाएगा। कोई एप्लीकेशन ओपन करोगे तो आपको थोड़ा फ्रेश होते हुए देखने को मिल जाएगा। फिर से आपको एक बार अपना जो डिवाइस है उसको रिस्टार्ट करना पड़ेगा, उसके बाद आपको ऐप ओपनिंग और क्लोजिंग एनिमेशन में आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। और आप अगर होम स्क्रीन में कोई सेटिंग्स वगैरह भी करोगे, यहाँ से वॉलपेपर कलर चेंजिंग वगैरह करोगे, उसके बाद भी अगर आप वहाँ पर जो ऐप ओपनिंग क्लोजिंग करोगे तो फिर भी आपको थोड़ा लैग फील होगा। उसके बाद फिर से गाइस आपको रिस्टार्ट करना पड़ेगा, तब सब कुछ फिक्स हो जाएगा। तो इस तरह से मिल जाएगा। बात करते हैं गाइस अदर्स परफॉर्मेंस के ऊपर। देख सकते हो सबसे पहले चार्जिंग की बात करें तो 39 मिनट में आपको 52 परसेंट चार्ज करके देगा।
तो
तो बैटरी बोल सकते हो चार्जिंग स्पीड तो आपको सही मिल जाएगा।
और
नाइट में मेरा फ़ोन में 40 परसेंट चार्ज था, सुबह उठ के देखा 39 परसेंट हो गया। तो ओनली वन परसेंट का बैटरी ड्रॉप मुझे देखने को मिल रहा था। अगर 100 रहता तो शायद 5 परसेंट का बैटरी ड्रॉप देखने को मिलता।
अब बस बात करते हैं, जब मेरा फ़ोन में मतलब थर्टी नाइन परसेंट चार्ज था, उसके बाद में मेरा जो डिवाइस है उसमें सीपू टेस्ट मतलब थ्रोटिंग किया था, तो तब फ़ोन में थर्टी वन परसेंट चार्ज हो गया था, तो कुछ ज़्यादा ही इसमें मुझे बैटरी ड्रॉप मिला था। और बात करें सीपीयू थ्रोटलिंग की तो आपको नो सीपीयू थ्रोटलिंग मिल जाएगा। अगर मैं फिर भी अगर टेस्ट करता तो शायद 94 होता, ऐसा ही होता है मैक्सिमम रूम में मुझे यही मिलता है। सीपीयू थ्रोटलिंग टेस्ट करता हूँ तो नो सीपीयू मिलता है, उसके बाद अगर टेस्ट करता हूँ तो 94, 93 ऐसा मिलता है। फिर भी मैं इसका जो गीकबेंच स्कोर है उसको टेस्ट किया तो कुछ इस तरह से आपको मिल जाएगा। तब मेरे फ़ोन में 29% चार्ज देखने को मिल रहा था। उसके बाद अंतुतु टेस्ट किया तो अंतुतु आपको कुछ इस तरह से मिल जाएगा। तब मेरे फ़ोन में 25% चार्ज देखने को मिल रहा था। तो इस तरह से गाइस आपको चार्जिंग मिल जाएगा और डिवाइस आपको सर्टिफाइड मिल जाएगा। और आपके फ़ोन में अगर 100 चार्ज रहता तो शायद कुछ बैटरी रेन आपको कम मिलता, क्योंकि मैं टेस्ट करने के बाद चार्जिंग एकदम ख़त्म हो गया तो उसके बाद मैं इसको चार्ज किया था। चार्ज करने के बाद मैं यूज़ वगैरह कर रहा था, तो अब मेरे फ़ोन में 85% चार्ज है। तो 100 को लेके अगर आप 100 चार्ज करके फ़ोन को यूज़ करेगी तो आपको थोड़ा बेटर आपको बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा, जो इस तरह से मिल जाएगा। और एक चीज़ मैं नोटिस किया हूँ तो आप देख सकते हो इसका जब मैं ऑफ कर दूँगी स्क्रीन उसके पहले इसका जो डुअल पंच है ऑटोमेटिक होके ऑफ हो जाएगा, देख सकते हो गाइस। तो इस तरह से आपको एक क्या है बग से या कुछ फीचर्स ऐड करने का सोच रहे हैं मुझे नहीं मालूम, देख सकते हो कुछ इस तरह से आपको मिल जाएगा। बात करेगा इस इसका जो फिंगरप्रिंट स्पीड की तो वो आपको परफेक्टली मिल जाएगा, कोई लैग वगैरह आपको नहीं मिलेगा, तो इस तरह से मिल जाएगा। सो गाइस यही था Poco x2 में फर्स्ट pixelexperience के Android 13 का रिव्यू। और मतलब अनऑफिशियल एक रोम है और बहुत जल्दी शायद इसका ऑफिशियल वर्जन भी रिलीज हो जाएगा।
और
बात करेगा इस इसका Installation प्रोसेस तो वही नॉर्मल से मेथड है, आपको लेटेस्ट वाला जो टी डब्ल्यू आर पी है उसमें बूट करना होगा। टी डब्ल्यू आर पी में बूट करने के बाद आपको चले जाना है अपने स्टोरेज पर, जाने के बाद माइक्रो एस डी या फिर जो ओ टी जी है उसमें जाने के बाद जिसमें फोल्डर में आपको उसको एक रूम को वहाँ पर आपको जाना होगा। तो मेरे पास देख सकते हो ये रहा pixelexperience Android 13 बीटा। तो इस तरह से आपको सिलेक्ट करके फ्लैश कर देना है। तो देख सकते हो फ्लैशिंग में आपको कुछ टाइम लगेगा। तो फ्लैशिंग कंप्लीट हो जाने के बाद आपको फॉर्मेट डेटा येस कर देना है। येस करने के बाद रिबूट टू सिस्टम तो कर दोगे, उसके बाद फ़ोन ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। तो गाइस आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे नया हो और Poco x2 में ऐसे रेगुलर अपडेट चाहते हो custom ROM के ऊपर तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।